Hello friends, welcome to my channel Z A garden. और फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब और क्या हो रहा है आपकी गार्डनिंग में फ्रेंड्स? तो देखिए, आज मैं आपके लिए एक छोटा सा एक वीडियो लेकर आई हूँ जो क्रोटन प्लांट्स के बारे में है। क्रोटन प्लांट्स की केयर कैसे करना है, इसको हेल्दी कैसे रखना है, इसकी ग्रोथ अच्छी कैसे करना है, इसके बारे में कुछ बात करूँगी आपसे फ्रेंड्स। कुछ बातें शेयर करूँगी इसके बारे में। ये देखिए, मेरा ये एक बड़े लीव्स वाला जो क्रोटन होता है ये रखा हुआ है, आपको दिखा रही हूँ मैं। ये देखिए, इसकी पत्तियाँ कितनी खूबसूरत होती हैं फ्रेंड्स। कोलियस सॉरी क्रोटन जो होते हैं वो अपनी पत्तियों की खूबसूरती के लिए ही जाने जाते हैं। कलर वेरिएशन जो इसका होता है बहुत ही खूबसूरत होता है। ये देखिए, इसकी पुरानी लीव्स हैं, कितनी अच्छी रेड रेड कलर की लीव्स हैं। ये बहुत शाइनिंग है इस पर और बहुत ही अच्छी लीव्स, बहुत खूबसूरत लगती है इसकी लीव्स। और ये देखिए, ये सारी नई ग्रोथ है। ये दो बंच जो नई लीव्स के आपको दिखाई दे रहे हैं, ये सब नई ग्रोथ है इसकी। ये अभी ग्रीन है लेकिन आगे जाकर जो है ये भी ऐसी रेडिश सी हो जाएंगी। ये देखिए, ये गोल्डन डस्ट क्रोटन है हमारा, कितना खूबसूरत इसकी लीव्स होती हैं। इसकी लीव्स पर ऐसा लगता है किसी ने पेंट कर दिया हो, ग्रीन कलर पर येलो से छींटा डाल दिया हो, छींटे मार दिए हैं। बहुत खूबसूरत कलर इसका होता है, बहुत अच्छा लगता है। और ये देखिए, ये मेरे दो क्रोटन और रखे हैं। कुल मेरे पास पांच वैरायटी के क्रोटन प्लांट्स हैं, वो मैं आपको दिखा रही हूँ और इसी के बारे में बात करूँगी इसकी क्या केयर करना है, इसकी ग्रोथ को कैसे अच्छा रखना है, ये सब आपसे बात करूँगी। तो फ्रेंड्स, ये जो हमारा क्रोटन प्लांट है ये विंटर्स में जो है डोरमेंसी में चला जाता है, इसकी ग्रोथ बिल्कुल रुक जाती है और जो पुरानी लीव्स जितनी भी होती हैं वो सूख कर सब झड़ने लगती हैं, येलो होकर झड़ जाती हैं और इसमें सिर्फ डंडी ही रह जाती है, बहुत कम लीव्स रह जाती हैं। कभी-कभी कुछ लीव्स बचती हैं लेकिन वो भी लास्ट में सब गिर जाती हैं। और देखिए, ये सारी मेरे प्लांट्स में नई ग्रोथ है, पुरानी लीव्स सब झड़ चुकी हैं सारी। ये देख रहे हैं आप, जितनी भी लीव्स हैं ये सारी न्यू ग्रोथ है इसमें। ये न्यू ग्रोथ स्टार्ट हो चुकी है और बहुत अच्छे हमारे प्लांट, बहुत हेल्दी प्लांट हो रहे हैं इस टाइम पर, ग्रोथ बहुत अच्छी हो रही है। देखिए, आप लोग देख सकते हैं, फरवरी मंथ में मैंने इन सब की कंपोस्टिंग की थी, उसके बाद से मैं कोई भी लिक्विड बनाती हूँ तो वो इसमें डाल देती हूँ, सारे प्लांट में देती हूँ तो इन प्लांट्स में भी दे देती हूँ। ये देखिए, ये बीच में रखा हुआ कितना खूबसूरत है, ये लंबी लंबी लीव्स वाला क्रोटन प्लांट है। इसका भी कलर वगैरह बहुत अच्छे होते हैं। अभी आगे जाकर ये पत्तियाँ जो हैं ऑरेंज और रेड रेड सी हो जाएंगी। अभी जो ग्रीन लीव्स आपको दिख रही हैं इसका कलर बहुत अच्छा हो जाएगा। थोड़ी ओल्ड जब लीव्स हो जाती है इसकी तो उसके कलर चेंज हो जाते हैं। और ये ऐसा प्लांट है कि इसको धूप में फुल सनलाइट में आप नहीं रख सकते हैं। फुल सनलाइट में रखेंगे तो इसकी पत्तियां जो है एकदम मुरझा कर लटक जाती हैं, तो इसलिए इसको जो है ब्राइट लाइट चाहिए होती है, लेकिन इनडायरेक्ट सनलाइट में इसको रखना पड़ता है। ये मैंने ऐसी जगह पर रखा हुआ है जहाँ पर सुबह के टाइम की थोड़ी सी देर की धूप आके निकल जाती है और सारा दिन इस पर जो है शेड रहता है, धूप नहीं रहती है। तो इस तरीके से इसको ब्राइट लाइट मिलती है और हल्की सी सनलाइट बस सुबह की मिलती है, इसलिए हमारे सारे प्लांट्स बहुत ही हेल्दी हैं, बहुत अच्छे हैं और कलर भी काफ़ी अच्छे हो रहे हैं इसमें। ये देखिए फ्रेंड, इस प्लांट में जो है ये फ्लावरिंग हो रही है, ये अंदर से छोटे छोटे से फ्लावर टाइप के बन रहे हैं। ये देखिए, तो इसको आपको तोड़ के निकाल देना है। अगर ये फ्लावर बनते रहेंगे, ये बड़े बड़े से हो जाते हैं, काफ़ी लंबे से लगी सी निकल आती है स्टेम सी इसकी। तो ये आपके प्लांट की ग्रोथ को ख़राब करेगा, आपके प्लांट की ग्रोथ अच्छी नहीं होगी और इसकी सारी एनर्जी जो है फ्लावर बनाने में निकल जाएगी। तो इसलिए आपके प्लांट की जो लीव्स की ग्रोथ होती है वो रुक जाएगी, वो नहीं होगी। तो इसलिए आपको इनको तोड़कर निकाल देना है। ये हर बंच में आपको जितने भी हमारे ये बंच दिख रहे हैं आपको लीव्स के, सब में दिखेगा आपको। ये देखिए, ये काफ़ी लंबी सी हो गई है ये फ्लावर की स्टेम। तो इसको इस तरीके से तोड़ के निकाल देना है, क्योंकि हमें अपने प्लांट की एनर्जी को वेस्ट नहीं करना है। और हम इस प्लांट को फूलों के लिए तो मतलब लगाते नहीं हैं अपने garden में, इसको हम लगाते हैं पत्तियों की खूबसूरती के लिए। ये हमारे garden को colorful बनाता है, कलर कलर के अच्छे अच्छे कलर के इसमें कलर आते हैं, प्लांट्स बहुत अच्छे कलर के आते हैं। और हम अपनी, अपने garden की खूबसूरती इनकी पत्तियों से बढ़ाते हैं, ना कि फूलों से। फूलों से कोई लेना देना नहीं होता है, इसलिए इन फूलों को आप तोड़ के हटा दें, रिमूव कर दें अपने प्लांट से, तो आपके प्लांट की एनर्जी सेव रहेगी और आपके प्लांट की जो एनर्जी है वो पत्तियों की खूबसूरती और ग्रोथ में यूज़ होगी। ये देखिए, इसमें भी लगा हुआ है, ये हर आपको हर बंच में ये फ्लावर दिखेगा। इस तरीके से आप तोड़ के निकाल दें। सिर्फ इसी वाले क्रोटन में ये फ्लावर आए हैं, और भी जो वैरायटी है उसमें किसी में भी नहीं आए हैं। तो ये देखिए, इस तरह से तोड़ के निकाल देना है फ्रेंड। और पानी की बात की जाए तो पानी भी क्रोटन को मतलब ऐसे ही देना है जब इसकी टॉप लेयर बिल्कुल सूख जाए, एक दो इंच मिट्टी सूख जाए, जब आप इसको पानी दें। हर वक्त पानी भरा नहीं रखना है इसमें। ये हल्का सा नमी तो चाहता है ये प्लांट जो है, थोड़ा सा मिट्टी इसकी मॉइस्ट रहे, लेकिन ऐसी नहीं रहे कि पानी हर वक्त भरा रहे और पानी खड़ा रहे तो हमारा प्लांट ख़राब हो जाएगा। मिट्टी इसकी आप वेल ड्रेन मिट्टी तैयार करें, जब कभी इसको आप लगाएं या रिपोर्ट करें, वेल ड्रेन मिट्टी इसके लिए तैयार करना है। और अपने पॉट को अच्छा सा पॉट ऐसा यूज़ चूज़ करना है जिसमें ड्रेनेज होल अच्छा हो, जिससे पानी ड्रेन हो जाए अच्छी तरीके से। और ये ज़्यादा पानी की कमी भी बर्दाश्त नहीं, ओवर वाटरिंग भी बर्दाश्त नहीं कर सक करता है और अंडर वाटरिंग भी में भी ये ख़राब हो जाता है। जब पानी की कमी इसमें हो जाती है, मिट्टी ज़्यादा सूख जाती है और बिल्कुल पानी नहीं रहता है, तो इसकी लीव्स जो हैं वो मुरझा के लटक जाती हैं। जो टॉप पर की लीव्स हैं वो मुरझा कर नीचे झुक जाती हैं। वो ये साइन होता है कि पौधा जो है पानी मांग रहा है, पानी की ज़रूरत है इसको। और फ्रेंड, इसकी सेफ्टी के लिए जो है हम लोग कोई कीड़ा वगैरह ना लगे, अक्सर इस पर मिलीबग का भी अटैक हो जाता है, मिलीबग भी लग जाते हैं। लास्ट ईयर हमारे क्रोटन में मिलीबग बहुत लग गए थे, वाइट वाइट से कीड़े। तो मैंने यही जो है नीम ऑयल और, और थोड़ा सा कोई हैंड, हैंड वाश वगैरह डाल के इसको बना के और मैंने स्प्रे किया था। इस बार भी मैं अपने प्लांट्स पर यही यूज़ कर रही हूँ। सारे प्लांट्स पर मैं नीम ऑयल और थोड़ा सा हैंड वाश डाल के इसका छिड़काव कर देती हूँ। तो इससे हमारे प्लांट सब बचे हुए हैं, किसी भी प्लांट में कोई भी तरीके का पेस्ट का अटैक नहीं हुआ है, कोई भी कीड़ा नहीं है। किसी भी मेरे हिबिस्कस के प्लांट हैं और भी तमाम ये सारे प्लांट हैं, किसी पर भी कोई मिलीबग वगैरह का कोई अटैक नहीं हुआ है। सारे प्लांट मेरे बहुत हेल्दी और बहुत साफ़ सुथरे हैं, कोई भी कीड़ा नहीं लगा है।
ये देखिए फ्रेंड, इस तरह से मैं नीम ऑयल का स्प्रे कर देती हूँ अपने प्लांट्स पर तो हमारे प्लांट जो है सेफ़ रहते हैं, कीड़ों मकोड़ों से कोई भी कीड़ा अटैक नहीं करता है इस पर और बिल्कुल हेल्दी और साफ़ सुथरे रहते हैं हमारे प्लांट। ये देखिए, इस तरह से आप लोग भी हफ़्ते में दस दिन में एक बार जो है नीम ऑयल का स्प्रे कर दिया करें अपने प्लांट्स पर तो प्लांट सेफ़ रहते हैं और कीड़े मकोड़ों से बचे रहते हैं। और देखिए, कोई भी पत्ती आपको कहीं कटी हुई नहीं दिखेगी हमारे प्लांट की, कोई प्लांट की ग्रोथ ख़राब नहीं दिखेगी, सब प्लांट हेल्दी दिखेंगे आपको। ये देखिए, इस तरह से हमें अपने प्लांट की केयर करना है फ्रेंड। बस इसको धूप में डायरेक्ट सनलाइट में नहीं रखना है, ऐसी जगह पर रखिए। अगर थोड़ी देर की धूप पड़ जाए तो कोई बात नहीं है, लेकिन ज़्यादा देर धूप ये बर्दाश्त नहीं कर पाएगा, क्योंकि इस टाइम पर धूप भी बहुत ज़्यादा होती है, बहुत तेज़ धूप होती है, टेम्परेचर अच्छा खासा बढ़ चुका है, तो इसलिए हमें अपने प्लांट की केयर करना है और सारे प्लांट्स को शेड में ही रखना है। अगर आपका ग्रीन नेट हो तो ग्रीन नेट में भी रख सकते हैं आप, उसमें भी थोड़ी सी सेफ्टी रहती है प्लांट की, लेकिन कोई और शेडदार जगह है, कोई दीवार के पास रख लें जहाँ पर धूप आपके घर में नहीं आती हो, वहाँ पर रख लें, तब भी ये प्लांट सेफ़ रहेंगे, क्योंकि ये जो है डायरेक्ट सनलाइट इस टाइम पर बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं कर सकते हैं क्रोटन प्लांट। और बस हल्की इनको मतलब ब्राइट सनलाइट चाहिए, ब्राइट लाइट चाहिए होती है, लेकिन डायरेक्ट सनलाइट नहीं बर्दाश्त कर सकते हैं। तो इसलिए आपको जो है ऐसी जगह पर इनको प्लेस करना है जहाँ पर जो है शेड हो और थोड़ी बहुत एक आध घंटे की धूप तो कोई बात नहीं है, आ जाए तो सही रहेगा, लेकिन ज़्यादा देर की धूप ये प्लांट बर्दाश्त नहीं कर सकते हैं। ये देखिए, मेरे सब प्लांट ऐसी जगह पर ही रखे हुए हैं। यहाँ पर सुबह की धूप निकल जाती है थोड़ी देर रुक के, और उसके बाद ये पूरा दिन शेड में रहते हैं और बहुत आराम से रहते हैं प्लांट। और इसके पानी का आप लोग ख्याल रखें क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा हो रही है तो वाटरिंग डेली ही करना पड़ती है फ्रेंड। फ्रेंड, आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching friends.